किसान भाइयों, आज हम चने की फसल में लगने वाले फली छेदक पोड बोरर कीट के नियंत्रण बचाव के तरीकों के बारे में बात करेंगे। यह कीड़ा बहुभक्षी कीड़ा है जो कई चने के अलावा और भी फसलों को नुकसान पहुंचाता है और यह कीट फसलों की कोमल अवस्था से लेकर पकने की अवस्था तक पूरी अवस्था में नुकसान पहुंचाता है और अगर इसका समय पर हम नियंत्रण नहीं करें तो 70 से 80 परसेंट तक फसल का नुकसान पहुंचा सकता है। यह हरे रंग की लट होती है और इसकी प्रमुख पहचान जब फली बन जाती है तो आधी लटकी भी बाहर रहती है। ये इसकी प्रमुख पहचान है कि साहब खेत में फली छेदक लग चुका है। और इसके बचाव के तरीके, अब चूंकि फसल तो बोई जा चुकी है और इसका नियंत्रण के उपाय मैं बता दूं आपको, मैं दो प्रकार से नियंत्रण किया जा सकता है, एक तो रासायनिक उपचार से और एक जैविक उपचारों से। तो जैविक कीटनाशकों का प्रयोग करके भी इससे उपचार किया जा सकता है और इसके लिए एनपीवी ढाई सौ एली का छिड़काव करके इस इस रोग से बचा जा सकता है। इसके पंद्रह दिन बाद बीटी का छिड़काव किया जाता है। इसके अलावा एजेडीरेक्टिन जो नीम से आधारित जैविक कीटनाशी है उसका छिड़काव करके भी इस रोग से बचा जा सकता है। इसके उपरांत भी अगर ज़्यादा मात्रा कीड़ों की दिखाई दे रही है तो उसके लिए फिर रासायनिक उपचार क्यूनोलफोस नाम की जो दवा आती है उसका डेढ़ परसेंट का पाउडर आता है, उसका उसका 25 किलो प्रति हेक्टेयर की दर से बुरकाव किया जाना चाहिए, या फिर इसकी जो क्यूनोलफोस नाम का 25 ईसी की जो दवाई आती है उसका छिड़काव भी किया जा सकता है एक लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से। इसके साथ ही ये नियंत्रण रासायनिक उपाय हमने किए, इसके पहले हम फेरोमोन ट्रैप खेत में लगाकर इस कीट की संख्या या मात्रा या कीटनाशक रासायनिक कीटनाशकों के छिड़काव के लिए हम निर्धारण कर सकते हैं। तो पाँच से छह फेरोमोन ट्रैप प्रति हेक्टेयर लगाकर प्रति हेक्टेयर की उस लगाकर देखा जा सकता है। अगर प्रति फेरोमोन ट्रैप में एक से दो तितलियां प्रतिदिन आ रही है, इसका मतलब ये हुआ कि हमें जो रासायनिक दवाओं का प्रयोग करना ही चाहिए। इस प्रकार से ये आपकी जो फली छेदक लगने जो कीट है इसके जैविक उपाय और रासायनिक उपचार से इस फसल को बचाया जा सकता है।